Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ dahi phulki chaat, या आप इसको फुल्की चाट बोले। इसको बनाना जितना इजी होता है उतनी ही मज़ेदार, उतनी ही चटपटी बनकर तैयार होती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीनन आप सबको पसंद आने वाली है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। इस सिंपल से dahi phulki chaat बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें 10 से 12 लहसुन की कलियाँ लेंगे, एक कटोरी फ्रेश पुदीना ऐड करेंगे, 4 से 5 हरी मिर्च ऐड करेंगे, 1 स्पून नमक ऐड करेंगे। इसको कवर करके ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमारी चटपटी चटनी रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। नेक्स्ट एक बाउल लेंगे, उसमें 4 स्पून भर के बेसन ऐड करेंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड्स, यह आपकी चॉइस है। हाफ टी स्पून ब्लैक नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून वाइट नमक ऐड करेंगे, चुटकी भर सोडा ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स जितने अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे उतनी परफेक्ट हमारी फुल्की बनकर तैयार होगी। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है 2 से 3 मिनट तक। ये देखिए हमारा बैटर रेडी है। इसको 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके रखेंगे, जिससे हमारा बैटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स ना ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा थिक हो, परफेक्ट होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। नेक्स्ट एक बाउल लेंगे, उसमें 2 कप भर के दही ऐड करेंगे। उसको अच्छे से पहले से फेंट लिया है मैंने। ये देखिए जिस कप से हम दही ऐड करेंगे फ्रेंड्स, उसी कप से हमें इमली की चटनी ऐड करनी है। उसी बाउल में लगभग 1.5 कप इमली की चटनी ऐड करेंगे। इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गाइस इसको बनाना जितनी इजी होता है उतनी ही मज़ेदार, उतनी ही चटपटी बनकर तैयार होती है। इसको कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। फ्लेम पर पैन रखेंगे, उसमें 2 कप ऑयल ऐड करेंगे मस्टर्ड। इसको अच्छे से गर्म कर देंगे। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए, गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे फ्रेंड्स। देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। 1 स्पून भर के ऐड करते जाएंगे फुल्की। आप हाथ से भी ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाए इनकी साइड चेंज करेंगे। अब गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। दोनों साइड से अलटते पलटते फ्राई करते जाएंगे जब तक हल्का सा ब्राउन कलर ना आ जाए फ्रेंड्स। जितना इनको बनाना इजी होता है उतनी ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। जब तक हल्का सा ब्राउन कलर ना आ जाए इनको फ्राई करते जाएंगे।
देखिए ब्राउन कलर आ चुका है, अब हम इनको निकाल लेंगे। सभी फुल्की ऐसे ही फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। तो हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून ब्लैक नमक, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून भर के चाट मसाला ऐड करेंगे। इससे अच्छे से टेस्ट आता है फ्रेंड्स। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बारीक कट किए हुए प्याज ऐड करेंगे, चार से पाँच बारीक कट की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, बारीक कट किया हुआ पुदीना ऐड करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये देखिए जो हमने चटनी बना के रेडी की है, टू स्पून भर के वो ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए जो हमने फुल्की बना के रेडी की है वो ऐड कर देंगे फ्रेंड्स। इसको डेकोरेट करने के लिए बारीक कट किए हुए प्याज ऐड करेंगे। इसको कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। गाइस ये देखिए हमारी चटपटी फुल्की चाट बनकर रेडी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, यकीनन आप सबको पसंद आने वाली है। जितना इसको बनाना इजी होता है उतनी ही मज़ेदार, उतनी ही चटपटी बनकर तैयार होती है, उतनी ही स्पाइसी होती है। गाइस अगर आपको ये recipe पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।